हेलो दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी बहुत ही खास होने वाली है। आपको जैसे दिख रही है रागी रागी की रोटी जो कि हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं या आप डाइटिंग में हैं तो आपके लिए रागी बेस्ट ऑप्शन है कि आप रागी को अपनी डाइट में शामिल कीजिए। और रागी के बहुत ज़्यादा बेनिफिट हैं तो आप रागी की रोटी कैसे बनाएँ उस प्रोसेस पे हम आ जाते हैं। बाकी इसके बेनिफिट जो है मैं आपको आगे बता दूँगी। और रागी की रोटी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बर्तन में पानी डालना है। तो एक कटोरी के लिए उसमें आधा गिलास पानी चाहिए, क्योंकि रागी का आटा गीला नहीं होना चाहिए। ज़्यादा गीला हो जाता है तो उसकी रोटी नहीं बनेगी। तो मेज़रमेंट आपको हिसाब से ले लेना है कि आप जितना आटा लेंगे उसका थोड़ा आधा पानी हमें इसमें डालना है। और फिर जब पानी हमारा बॉईल होने लगे उसमें हमें नमक डालना है एक चम्मच और एक चम्मच उसमें घी डालना। उसके बाद में जैसे ही पानी में उबाल आने लगे उसके बाद में हम डाल देंगे आटा और आटा को डालते ही हमें उसमें रेगुलर चम्मच चलानी है। चम्मच या आप बेलन ले सकते हो उसके पीछे से। इसको अच्छी तरीके से हमें मिक्स करना है, आटा अच्छी तरीके से मतलब भाप में पक जाए, क्योंकि आटा जो है हमारा ये बहुत ज़्यादा चिकना होता है तो इसकी रोटी बनाना मतलब बहुत कठिन होता है। मतलब एक बार में अगर आप फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो आपसे मुश्किल है कि बने, लेकिन अगर आप बार बार बनाएँगे तो बन जाएगी आपसे। तो देखिए जब आटा दो मिनट में आप उसको ढक के रख दीजिए और जब वो पक जाए अच्छी तरीके से आप भाप में इसको सेट होने के लिए रख दीजिए तो वो सेट हो जाएगा। उसके बाद में एक थाली में आप घी लगा लीजिए, पहले घी या तेल तेल कुछ भी लगा सकते हैं। उसके बाद में आप इसको मलिएगा। अगर आप नहीं मले, अगर आप ऐसे ही डायरेक्ट शुरू कर देंगे बिना घी लगाए तो ये हाथ में बहुत चिपकता है, ये बहुत चिपचिपा सा हो जाता है। तो थोड़ा सा इसको ठंडा होने दीजिए। उसके बाद में आप एक थाली में ले लीजिए और थाली में लेने के बाद में अच्छी तरीके से उसको जैसे हम आटा गूँथते हैं उस तरीके से कीजिए। देखिए अगर आप गरम गरम में करेंगे कि मैंने इसको गरम ले लिया था तो गरम गरम में ना ये बहुत ज़्यादा चिपकता है। और जब आपको लगे कि आटा बहुत ज़्यादा गीला हो गया है तो आप इसमें सूखा आटा भी अलग से मिला सकते हैं और फिर उसको मिक्स कीजिए। तो मैंने और देखिए हाथ में थोड़ा सा घी ले लिया है। घी लेने के बाद में इसको अच्छी तरीके से हम आटे को गूँथ लेंगे। तो देखिए इसमें मेन प्रोसेस आटा है कि पकाना तो ठीक है कि वो जितना it's okay कि वो हो जाएगा, लेकिन आ, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपका आटा अच्छी तरीके से सेट होना चाहिए तभी आपकी रोटी बनेगी। तो आप इसमें तेल या हाथ में घी लगा के अच्छी तरीके से इसको मिक्स कीजिए तो देखिए ये अच्छी तरीके से बन जाएगा, जिससे आपकी जो रोटी एकदम परफेक्ट बनेगी। देखिए ये आटा सेट हो गया, बिल्कुल गीला नहीं है। अब मैं इसकी रोटी बेलूँगी तो ये अच्छे से बेल जाएगा। और ऊपर से भी आप घी लगा लीजिए, ये हेल्दी होता है। घी भी वैसे बहुत हेल्दी होता है, अगर आप तेल का सेवन नहीं कर रहे हैं तो आप घी का यूज़ कर सकते हैं, वो भी आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। और रोटी इस प्रकार से आप तवा रख दीजिए। और मैंने थोड़ा सा रागी का आटा लिया है सूखा वाला, और अब मैं इसकी लोइयाँ तो तोड़ूंगी। तो देखिए गोल गोल लोई इसकी अच्छे से बन जा रही है। तो इस तरीके से हमें ऐसे गोल लोई बना लेनी है। उसके बाद में हम बेलन चौकी में थोड़ा सा आटा डालेंगे और फिर हम इसकी रोटी बेल लेंगे। तो रोटी आप चाहे तो थोड़ी मोटी भी रहने दे सकते हैं या आप चाहे तो आप जैसी रोटी बनाते हैं आप वैसी बना लीजिए। और मैंने आपको जैसे कि पहले भी वीडियो में बताया है कि ये जो जितने भी रागी, ज्वार, बाजरा है, ये रोटियाँ थोड़ी मोटी होती है ना तो वो खाने में इसका स्वाद बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए इसको थोड़ी सी मोटी ही रहने देंगे। उसके बाद में हम गरम तवे में डालना है। आप इस बात का बिल्कुल ध्यान दीजिए, अगर आप ठंडे तवे में रोटी डालेंगे ना तो आपकी रोटी परफेक्ट बनती नहीं है। तो आप अगर ऐसे मेरी रोटी बेल गई है, अब इसके बाद में मैं तवे में डाल दूँगी। तवा हमारा गर्म होना चाहिए और इसमें जो ऊपर एक्स्ट्रा आटा है इसको आप कपड़े की मदद से बाहर निकाल सकते हैं। और फिर हमें इसको एक बार पलटा लेना है और पलटा के अच्छी तरीके से हमें सेक लेना है। इस रोटी को आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए, ये बहुत हेल्दी होती है, आप बच्चों को भी दे सकते हैं और इसकी इडली भी बना सकते हैं। रागी के आटे के अनेक चीज़ बन सकती है, तो आप अभी इसकी रोटी बना के खाइए। मैं नेक्स्ट ब्लॉग में आपको इसकी कुछ नई रेसिपी दूंगी जो कि ये अपने बच्चों के लिए और बड़ों के लिए और जो हमारे घर के बुज़ुर्ग हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी है। अगर कि कोई डायबिटीज़ पेशेंट है उनके लिए भी ये रोटी बहुत हेल्दी है। तो आप इन रोटियों को बना के उन्हें देख सकते हैं। तो मैं आपको दो तरीके से बता रही हूँ। एक तो ये मैं बच्चों के लिए अभी बना रही हूँ कि थोड़ा सा घी लगा के हम इसको पराठे जैसे सेक देंगे तो इसको बच्चे भी अच्छी तरीके से खा लेंगे, इसका स्वाद भी बहुत अच्छा होता है। तो ये देखिए, ये हमारा पराठे जैसी जो रोटी है जो हमने घी लगा के सेकी है बिल्कुल तैयार हो गई है। अब इसमें हम सिंपल रोटी है उसको डालेंगे तवे में। तो उसको भी सेकंड रोटी को भी मैंने बेल लिया है और तवा हमारा गैस में है। गरम तवे में हम इस रोटी को डाल देंगे। तो हमने देखिए रोटी को डाल दिया है, ये कहीं से बिल्कुल फटी नहीं है। इसके लिए यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपका आटा अच्छे से सेट होना चाहिए। आप आटे को अच्छी तरीके से लगाएंगे ना तो ये एकदम परफेक्ट बन जाएगा। तो इसको भी हम कपड़े से ऐसे घुमा घुमा के अच्छी तरीके से सेक लेंगे तो ये रोटी ना पूरी प्रॉपर जैसे सिकती है रोटियां वैसे सिक जाती है। आप चाहे तो इसको यहाँ से सेकने के बाद में ये देखिए पूरी फूल गई है। और इसके बाद में आप चाहे तो इसको गैस में भी सेक सकते हैं अलग से, और मैंने इसी में सेक लिया है। और आटा हमारा पहले से पका होता है तो हमारी रोटियां बिल्कुल बन के तैयार हैं। रागी की रोटी बिल्कुल बन के तैयार है। चैनल में आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए।